What is up guys, welcome to the channel. Let's have a look at the markets. And जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लोगों का हरियाली हरियाली नज़र आ रही है। बहुत सारे लोग खुश हैं, बहुत सारे लोग सैड हैं। सैड हैं क्योंकि लोग शॉर्ट कर रहे थे, खुश हैं जो लोग लॉन्ग कर रहे थे यहाँ पे। तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे डंप में बाय नहीं किया है पूरी तरह जैसा वो करना चाहते थे। यूजुअली क्रिप्टो में एक रूल होता है कि आप अगर बाय करना चाहते हो, मान लो आप पचास हज़ार रुपये लगाना चाहते हैं तो पचास के पचास आप एक बार में नहीं लगाएं, उसको पाँच से दस अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड करें। स्पेशली जैसी अभी बेयर मार्केट चल रही है, प्रेफर किया जाता है कि दस पार्ट्स में इन्वेस्टमेंट आपकी लगाई जाए। तो थोड़ा थोड़ा पार्ट जिनका लगाया तो दो तीन चीज़ें यहाँ पे आज हम देखेंगे। So first of all guys, market में जो मैं आप लोगों को बता रहा था अर्निंग्स का, अभी अर्निंग रिपोर्टिंग का जो सीज़न आने वाला है वो क्या अफेक्ट कर सकता है स्टॉक मार्केट्स को। Stock markets literally, although stock markets ने बहुत सारा जो नेगेटिव न्यूज़ है वो प्राइस इन कर दिया है या फैक्टर इन कर लिया है, बट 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 स्टिल कुछ कुछ माइनर शॉक्स यहाँ पे लग सकते हैं। नाउ किस तरह के माइनर शॉक्स, जैसे कि ये वाला, नेटफ्लिक्स ने क्वार्टर टू ऑफ 2022 में नौ लाख सत्तर हज़ार सब्सक्राइबर्स खोए हैं। So on an average India में नेटफ्लिक्स जो है वो अबाउट चार सौ रुपये लेता है, तो आप पकड़ लो अराउंड चार पाँच डॉलर के थोड़ा ऊपर, पाँच छः डॉलर पकड़ लो, मोटा मोटा चलो। अगर हम बात करें यूएस में तो we are looking at at least like ten dollar price point minimum. So अगर टेन डॉलर प्राइस पॉइंट हम यहाँ पे देख रहे हैं तो कम से कम मतलब आप अच्छा खासा दस मिलियन का फटका है यहाँ पे, which is which is of course negative, right. So यहाँ ये इस तरह की चीज़ें जो हैं ये आने वाले टाइम में हमें और ज़्यादा देखने को मिलेंगी। अर्निंग्स जो आएंगी क्वार्टर टू में बहुत सारे लोगों ने टोन डाउन किया है, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, तो यहाँ हमें कुछ पुश देखने को मिल सकता है नेगेटिव साइड पे बड़ी बड़ी कंपनीज़ में। नंबर टू, अगर हम बात करें यूके की गाइस, तो आज यूके एक बिल सपोर्ट करने की बात कर रहे हैं, यानी कि वेंसडे आज। और ये जो बिल है यहाँ पे ये स्टेबल कॉइन्स का सेफ अडॉप्शन सपोर्ट करने का एम करता है। ना यूके फाइनेंस मिनिस्टर जो है उन्होंने बताया कि एक फाइनेंशियल सर्विसेज और मार्केट बिल जो है वो वेंसडे को यानी कि आज मार्केट में लाया, रैदर आज पार्लियामेंट में लाया जाएगा। यहाँ पे क्या है, कैपिटलाइज करना है ब्रेग्जिट के बेनिफिट्स पे और यूके को फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्टर ट्रांसफॉर्म करना है। हमें यूके से इसके पहले भी एक स्टेटमेंट निकल कर आई है जो ऐसा बोलती थी कि यहाँ पे ये टेक हब बनना चाहते हैं, यानी Blockchain हब बनना चाहते हैं वर्ल्ड का। सो धीरे धीरे अभी ये लोग उसकी तरफ मूव कर सकते हैं। नाउ क्या ये स्टेबल कॉइन्स का जो बिल है ये बहुत ही चिल होगा? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे गिवन जो भी चीज़ें हो रही हैं थ्री ए सी वगैरह वाली, यहाँ पे काफ़ी कड़े रेगुलेशंस हमें इन जनरल देखने को मिल सकते हैं। Let's see how how that pans out, right.
इसके पैरेलल में फ्रेंच का, फ्रेंच फ्रांस में रादर एक बहुत ही बड़ा बैंक है जिनका नाम है बी एन पी परिबा। ये लोग जो है ये क्रिप्टो कस्टडी स्पेस एंटर कर रहे हैं। आप लोगों ने बहुत सारे अलग अलग बड़े बड़े क्रिकेट वगैरह ऐसे कम जो कंट्री इंटरनेशनल प्लेयर्स होते हैं उनके यहाँ पे शर्ट्स वगैरह पे देखा होगा, ये स्पॉन्सर करता है बहुत बार। तो फ्रेंच बैंक ये है क्रिप्टो कस्टडी यहाँ पे देगा मेटाको को इनके साथ यहाँ पे। तो ये लोग अगर क्रिप्टो कस्टडी यहाँ पे दे रहे हैं तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है। बट जैसा कि आपको पता है, मैं अब जब से सेल्सियस वाला सिलसिला शुरू हुआ है लास्ट मंथ से, तब से आपको रेगुलरली बोलता आ रहा हूँ इस ट्राई एंड की कस्टडी अपने पास रखें। वॉलेट वाले वीडियोस मैंने बनाए हैं, सैडली उनको बहुत ही कम व्यूज़ आए हैं वॉलेट वाले वीडियोस को, but please check that out. Free wallets वाला भी एक वीडियो है, एज वेल एज एक हार्डवेयर वॉलेट वाला भी वीडियो है, वो करें। और हमेशा डाइवर्सिफाइड एसेट्स रखें, एक जगह पे अपने एसेट्स सारे के सारे कृपया मत रखें। Even if it is a wallet तो स्प्लिट करें, दो वॉलेट्स में रखें उसको, राइट। अब अगर हम बात करें यहाँ पे मार्केट की और बिटकॉइन यहाँ पे क्या कर रहा है, सो अभी क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है, देखो फोर आवर वगैरह में तो हमने ये जो रेजिस्टेंस का बॉक्स है ये यहाँ पे ब्रेक कर दिया है ऊपर वाला। नाउ यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है उसकी अगर मैं बात करूँ आपके साथ तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ निकल कर आती है। आप देखो यहाँ पे अभी हम रेजिस्टेंस खा रहे हैं, राइट। ये क्या रेजिस्टेंस है, यहाँ पे हमने कोई लेवल तो मार्क किया नहीं हुआ, बट ये क्यों इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन रहा है ये आपको दिखेगा डेली के चार्ट में। सो डेली के चार्ट में हमारे पास जो है यहाँ इस लेवल पे जहाँ पे बिटकॉइन अटक रहा है यानी कि 23,300 पे, वहाँ दो चीज़ें हो रही हैं। और बाय द वे एक सेकेंड, एक चीज़ और है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये कुछ चक्कर पड़ गया है मेरे इंटरनेट को, I am guessing. Let me see if this is bitcoin. Yes, we are back. So slow charts load होना प्रॉबेबली uh, इंटरनेट ठीक है is is a bad sign, but 55 EMA यहाँ पे आता है। कल का जो दिन क्लोज करने की बात थी वहाँ पे भी हमने 55 EMA ने एक रेजिस्टेंस दिया था। आज भी अगर हम नोटिस करें तो यहाँ पे हमें 55 EMA एक रेजिस्टेंस दे रहा है डेली चार्ट में। हालांकि 21 का सपोर्ट बन रहा है, यानी कि हम ये ट्रेंड लाइन से भी ब्रेक कर गए हैं अभी के लिए डेली में, which is a good thing, क्योंकि डेली में ब्रेक करना इंपॉर्टेंट था इस ट्रेंड लाइन से। तो यहाँ पे अभी बाय द वे इसका रीटेस्ट होगा क्या, राइट, ये लेवल का रीटेस्ट होना है, राइट। मोस्टली अगर ये एवरेजेस ऊपर पुश हो, हो जाते हैं तो हम ट्रेंड लाइन रीटेस्ट के पहले इसका रीटेस्ट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमें नोटिस करना है, क्योंकि एक strong resistance and strong support रहा है। इन पैरेलल अगर मैं आपको एक चीज़ दिखाऊं वीकली में, फिर हम देख सकते हैं कि हम यहाँ पे इस, इस तरह की मार्केट में जो है हम आ, क्या-क्या कर सकते हैं। सो, आप भी मुझे बताएं अगर आपका भी ट्रेडिंग व्यू इसी तरह से स्लो लोड हो रहा है। मेरा सुबह से ट्रेडिंग व्यू जो है वो फॉर सम रीज़न इसी तरह से चल रहा है, which is very strange. I just refresh it. या सो वीक में अगर देखें तो वीक में आपको मैंने जैसे दिखाया था 200 वीकली एसएमए जो है वो तो अभी 22,700 पे बन रहा है। यहाँ पे हमने वीकली कैंडल इसके ऊपर क्लोज नहीं किया है। ऑप्टिमली एक बुलिश अच्छा शॉर्ट टर्म का सिनेरियो ये बनेगा जब हम इस 200 वीकली एसएमए के ऊपर वीकली कैंडल क्लोज करेंगे। अब आज है वेंसडे, तो वीकली कैंडल क्लोज होने में टाइम है, तो वी हैव टू सी कि ये वीक का जो बचा हुआ हफ्ता है वो कैसा यहाँ पे जाता है। That is going to be an interesting thing. Now specifically अगर हम बात करें गाइस बिटकॉइन की या ऑल्ट कॉइन्स की, अगर आप प्रॉफिट में हैं तो इट मेक्स सेंस कि आप प्रॉफिट थोड़ा बहुत यहाँ पे बुक करें। I don't know आपने फ्यूचर्स में ट्रेड लिए हैं या स्पॉट में ट्रेड लिए हैं, वॉट एवर दैट इज़, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ बन जाती है कि हमें हमारा कैपिटल प्रिजर्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। एंड वो क्यों ज़रूरी हो जाता है कैपिटल प्रिजर्व करना, बहुत सिंपल सी बात है गाइस। ये ओवरऑल अगर देखिए मैक्रो में अभी बेयर मार्केट चल रही है, अभी बुल मार्केट आई नहीं है, राइट। सो ये बेयर मार्केट रैलीज हैं, तो इसमें मार्केट कब टर्न हो जाए ये किसी को पता नहीं है। जैसे आप नोटिस करें एकदम से बुलिश हो गई, किसी को पता भी नहीं चला, किसी को नहीं पता चला। जो लोग बोले थे ना बुलिश होएगी बुलिश होएगी, वो उसमें से कुछ लोग सही हैं कुछ गलत है। आज ऑफ कोर्स लोग आ जाएंगे मैंने बोला था मैंने बोला था वाले भी, बट ऑल इन ऑल यहाँ पे बुल मार्केट रैली और बेयर मार्केट रैली में बहुत फ़र्क होता है। तो यहाँ पे कभी भी मार्केट जो है पलट सकती है। तो because of that it is important कि आपको अगर कहीं प्रॉफिट मिल रहा है तो आप चाहे पूरा मत बुक करें, थोड़ा थोड़ा बुक करें। सो फॉर एग्जांपल अगर आपने हंड्रेड रुपीज़ लगाए थे और आपको फिफ्टी रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है, आपका हंड्रेड, हंड्रेड एंड फिफ्टी बन गया है, तो आप वहाँ पे पच्चीस रुपये का प्रॉफिट तो बुक करें। यूजुअली ऐसा बोला जाता है कि अपना इनिशियल कैपिटल निकाल लें, राइट। बट अगर आप पूरा इनिशियल कैपिटल नहीं निकालना चाहते तो आप पचास रुपये निकाल लें उसमें से। तो एक सौ पचास रुपये हो गया था, आपने पचास निकाल लिया, सौ अभी भी पड़ा रहने दें, राइट। तो उससे क्या हो गया, उससे आपका आधा कैपिटल बाहर आ गया, आधा रिस्क पे चला गया, राइट। अब जब आपका नेक्स्ट बढ़ेगा तो आप नेक्स्ट निकाल लेंगे, तो अपना सौ रुपये जब आपका बाहर आ जाएगा तो आप रिस्क फ्री हो गए उस पोजीशन में। अब आपके ऊपर चिल है, मेंटल लोड नहीं है, इमोशनल लोड नहीं है। So it becomes very important कि हम रेगुलरली जो है प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे करते हैं, रेगुलरली प्रॉफिट बुकिंग करते हैं और थोड़ा-थोड़ा करके करते हैं। मैंने प्रॉफिट बुकिंग पे लास्ट ईयर भी वीडियोस बनाए, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं, बट आने वाले कुछ दिनों में मैं वो भी बना दूंगा गिवन द मार्केट यहाँ पे शॉर्ट टर्म में इस तरह के बुल रैलीज दे रही है। And I am looking at people जो बोल रहे हैं कि अभी हम होल्ड करेंगे, राइट। बिटकॉइन यहाँ से अब हो गया रिवर्सल, अब जाएगा चालीस हज़ार, राइट। तो वो एंगल पे मुझे लगता है यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग के ऊपर ना ही वीडियो बनाना ज़रूरी है, बट प्रॉफिट बुकिंग के बारे में थोड़ा सोचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप देखो कार्डानो नौ परसेंट, एक्स आर पी छः परसेंट, राइट, बी एन बी चार परसेंट, बी एन बी हफ्ते में बीस परसेंट अप है। ये बहुत ही अच्छा प्रॉफिट है। हम जब नॉर्मली एफ डी कराते हैं या स्टॉक मार्केट में जाते हैं तो हमको एक साल का दस से बारह परसेंट मिलता है, कुछ स्टॉक्स अच्छा दे जाते हैं, ये हमको हफ्ते हफ्ते में बीस परसेंट दे रहे हैं। तो ये प्रॉफिट क्यों ना बुक किया जाए, राइट। इसमें से कुछ पार्ट तो क्यों ना कंफर्म किया जाए, क्योंकि आपने जब प्रॉफिट बुक कर लिया ना, आपने प्रॉफिट कंफर्म कर दिया कि हाँ भाई मेरे पैसे बन गए। जब तक आप प्रॉफिट बुक नहीं कर रहे हैं आपके पैसे बने नहीं हैं, वो सिर्फ पेपर पे आपको दिख रहा है कि हाँ भाई बन रहे हैं।
तो ये क्विक चीज़ जो है मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहता था। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। एज ऑलवेज अगर ऐसा है तो लाइक बटन पे मुक्का ज़रूर लगाएं गाइस, एंड चैनल पे सब्सक्राइब करना मत भूलें। This is Shivam signing off, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।